बजेट सत्र का प्रारम हो रहा है और प्रारम में ही अर्थ जगत के जिनकी आवाज को माननेता होती है बैसी अबाद चारों तरफ से सकारात्मक संदेश लेकर के आ रही है आशा की किरन लेकर आ रही है उमन्य का आगाज लेकर के आ रही है आज एक महत्मकु अवसर है भारत के वर्तमान राश्पती जी की आज पहली ही संयुक्त सदन को बसंबोधित करने जा रही है राश्पती जी का भाशन भारत के समिर्धान का गवरव है भारत की संसदिय प्रणाली का गवरव है और विशेश रुप से आज नारी संबान का भी अवसर है और दूर सुदूर जंगलों में जीवन बसर करने वाले हमारे देश के महान आदिवासी परंपरा के संबान का भी अवसर है न सिर्फ संसदों को लेकिन आज पुरे देश के लिए गवरव का पल है कि भारत के वरतमान राश्पती जी का आज पहला उद्वोधन हो रहा है और हमारे संसदिये कार्य में गठ्षे साथ दसक्त से जो परंपराय विक्सित हुई है उन परंपराओं में देखा गया है कि अगर कोई भी नया साउसद जो पहली बार सदन में बोलने के लिए खड़ा होता है तो किसी भी दल का क्यों न हो जो पहली बार बोलता है तो पूरा सदन उनको सम्मानित करता है उनका आत्मविश्वाद बढ़े उस पकार से एक सानुकुल बातावन तयार करता है एक उद्वे उज्वल और उत्तम परंपरा है आज राश्पती जी का उद्वोधन भी पहला उद्वोधन है सभी सांसदों की तरब से उमंग उत्सा और उर्जा से भरा हुआ आज का ये पल हो ये हम सब का दाईत्व है मुझे विश्वास हम सभी सांसद इस कसोच्टिक पर खरे उत्रेंगे हमारी देश की वित्नमंत्री भी महला है विकल और एक बजेट लेकर के देश के सामने आ रही है आज के वैश्विक परिस्तिती में भारत के बजेट के तरफ नसरे भारत का लेकिन पुरे विश्वा का ध्यान है दावाडोल विश्व की आर्थिक परिस्तिती में भारत का बजेट भारत के सामान्य मानवी की आशा आकांशाओं को तो पूरा करने का प्रयास करेगा ही लेकिन विश्व जो आशा की किरन देख रहा है उसे वो और अधिक प्रकाश्मान नजर आए मुझे पूरा भरोसा है निर्मला जी इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए भरपूर प्यास करेगी भारतिये जनता पार्टी के नित्रुत्व में अंडिये सरकार उसका एकी मकसद रहा है एकी मोटो रहा है एकी लक्ष रहा है और हमारी कार्य संस्क्रिति के केंदर बिंदु में भी एकी विचार रहा है इंडिया फर्स सिटिजन फर्स सबसे पहले देश सबसे पहले देशवासी उसी भावनाओं को आगया बढ़ारते हुए इस बजेट सत्र में भी तक्रार भी रहेगी लेकिन तक्रीर भी तो होनी चाहिए है और मुझे विश्वास है कि हमारे विपक्षे सभी साथी बड़ी तैयारी के साथ बहुत बारिकी से अध्यान करके सदन में अपनी बात रखेंगे सदन देश के निती निधारन में बहुत अच्छी तरह से चर्चा करके अमरित निकालेगा जो देश को काम आएगा लग फिर एक बार आप सब का स्वागत करता हूँ बहुत बहुत सुप पाहमना ही देता हूँ